नमस्कार, आज हम दही वाली अरबी बनाएंगे व्रत में खाने के लिए। इसको बनाने के लिए यहाँ पर 300 से 400 ग्राम अरबी ली है, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, नमक एक चम्मच स्वाद अनुसार, अजवाइन आधी छोटी चम्मच, अमचूर आधी छोटी चम्मच, काली मिर्च पाउडर एक चौथाई छोटी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच, धनिया, तेल या घी, एक सूखी मिर्च, थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ अदरक। सबसे पहले हम अरबी लेंगे। अरबी को एक ही साइज़ का लेना चाहिए, ये थोड़ी गोलाई में होनी चाहिए, इसमें गांठें नहीं होनी चाहिए, गांठ हो तो थोड़ी सी नरम होनी चाहिए। सबसे पहले हम अरबी को एक प्रेशर कुकर में डालकर एक व्हिसल दिलवा देंगे और धीमी आंच पर दो तीन मिनट के बाद प्रेशर कुकर को बंद करके कुकर को ठंडा होने के बाद अरबी को निकाल कर उसको छील लेंगे। अरबी जो है बिल्कुल भी ज़्यादा गली नहीं होनी चाहिए, ये बिल्कुल परफेक्ट गली है। ये नरम तो हो गई है लेकिन मुशी नहीं हुई है। अरबी छिलकर तैयार हो गई है। अब हम इसको बारीक टुकड़ों में काट लेंगे। आप अपने पसंद के छोटे या बड़े टुकड़ों में काट सकते हैं। अरबी कटकर तैयार हो गई है। अब हम इसकी सब्जी बनाएंगे। कढ़ाई को लेंगे, गर्म होने के लिए रख देंगे और दूसरी तरफ हम दही लेके उसको अच्छी तरह से एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर देंगे। इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। कढ़ाई गर्म हो गई है। अब हम उसमें तेल डाल देंगे। तेल डालने के बाद उसमें अजवाइन डाल दी है, हरी मिर्ची डाल दी है। फ्लेम को हमने लो ही रखा हुआ है। अदरक डाल देंगे और उसके बाद हम इसको धीमी आंच पर थोड़ा हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। इसकी खुशबू आने लगी है। अब हम इसमें लाल मिर्ची डाल देंगे। लाल मिर्ची डालने के तुरंत बाद हम इसमें अरबी डाल देंगे और इसको हिला देंगे ताकि जो मिर्ची है वो जले भी ना और उसका तीखापन तेल में भी आ जाए। अरबी को हम अच्छी तरह से मिला देंगे ताकि कड़छी से चला देंगे ताकि सारे मसाले इसमें अच्छी तरह से मिल जाए। और अब हम इसको थोड़ा सा फ्राई होने देंगे। स्वाद अनुसार सेंधा नमक डाल देंगे, काली मिर्च पाउडर डालकर इसको अच्छी तरह से चार से पाँच मिनट हम इसको शैलो फ्राई होने देंगे, थोड़ा सा क्रिस्पी होने देंगे।
बीच में थोड़ी सी मैंने जगह छोड़कर इसमें लाल मिर्च डाल दूंगी। मैं लाल मिर्च डालना पहले भूल गई थी, पहले ही लाल मिर्च को डालना चाहिए जिससे इसका तेल में फ्लेवर आ जाता है और तेल में तीखापन आ जाता है, जिससे सब्जी बहुत ही स्वाद बनती है। अब हम इसको एक दो मिनट के लिए चला देंगे और ढक देंगे ताकि सारे मसाले जो है अच्छी तरह से अपना स्वाद छोड़ दे और अरबी में एब्जॉर्ब हो जाए, मिक्स हो जाए। अरबी शैलो फ्राई हो गई है और अच्छी तरह से भुन भी गई है और सारे मसाले इस पर कोट हो गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया, इससे इसमें खुशबू आ जाएगी और स्वाद भी बढ़िया बन जाएगा। अब हम इसमें दही डाल देंगे और इसको लगातार चलाएंगे। दही डालते समय या तो गैस बंद कर दीजिए या लो कर दीजिए और बिल्कुल इसको लगातार एक उबाल आने तक हिलाएंगे। अगर आंच तेज होगी तो दही फट जाएगा और हम इसे लो फ्लेम पर ही पकाएंगे और ग्रेवी को थोड़ा सा बॉईल होने देंगे। अब हमने आंच को, फ्लेम को मीडियम कर दिया है और दही में सारे मसाले भी मिक्स हो गए हैं। अब हम इसको ढक देंगे, पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे कि दही अच्छी तरह से पक जाए और मसालों का स्वाद भी उसमें आ जाए। कंसिस्टेंसी आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने गाढ़ा रखा है, अगर आप पतला करना चाहते हैं तो इसको पानी डालकर पाँच से छः मिनट तक और उबाल लीजिए। व्रत की दही वाली अरबी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया और डालकर इसको सर्व करेंगे। आप इसे पूड़ी के साथ खाइए या चावल के साथ खाइए, ये व्रत में खाई जाती है, ये बहुत ही स्वाद बनती है। आप एक बार इसको ज़रूर बनाकर देखिएगा और अपने अनुभव ज़रूर शेयर करना कि ये कैसी बनी है और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया डाल देंगे। मज़ा लीजिए, आनंद लीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद।